हेलो एवरीवन, आज है 30 अप्रैल और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं दो पावर सेक्टर से जुड़ी हुई सरकारी कंपनियों के बारे में। एक है NHPC और दूसरा है SJVN। और दोनों ही कंपनियों के शेयर अगर आप देखोगे तो पिछले एक साल में काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल रहे हैं और ये दोनों ही कंपनियां ऐसी है जिसने भाई साहब पिछले कुछ सालों से कोई परफॉर्म नहीं करा, लेकिन पिछले दो सालों से एक अच्छी खासी तेज़ी दिखाई है। बात करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो 93 रुपीज़ का शेयर है NHPC का, आज आधे परसेंट की तेज़ी है। एक महीने का ग्राफ देखोगे तो पहले लगातार गिर रहा था ये, 87 पे जाने के बाद अगर आप देखो तो बहुत ही साइलेंटली ये ऊपर जा रहा है, बहुत ही साइलेंटली। पिछले सात ट्रेडिंग सेशन से यहाँ पर तेज़ी है, लेकिन बहुत ही धीरे धीरे वाली तेज़ी है, ठीक है। अगर आप एक साल का ग्राफ देखोगे तब तो भाई साहब एक झटके में तेज़ी भी आई थी, एक सौ दस, एक सौ ग्यारह परसेंट का ग्रोथ भी है, पैसा डबल से भी ज़्यादा बना कर दिया था लोअर लेवल से अगर आप देखोगे तो काफ़ी बेहतरीन तेज़ी थी। एक सौ तीन रुपये का हाई था, लेकिन एक्चुअली में इंट्राडे में एक सौ पंद्रह रुपये का हाई बनाया था। और अगर आप मैक्सिमम चार्ट भी देख लोगे इसका तो भाई साहब ऐसी तेज़ी आज से पहले नहीं आई। 2009 से लेकर अब तक का ग्राफ देख रहे हो तो ऐसी रफ्तार आज से पहले नहीं आई। सेम चीज़ SJVN में भी है। एक महीने के ग्राफ में देखो तो ये भी बहुत ही साइलेंटली NHPC की तरह मूव करता हुआ ऊपर जा रहा है, पिछले सात ट्रेडिंग सेशन से बहुत साइलेंटली मूव कर रहा है। और इसका भी अगर आप मैक्सिमम चार्ट देखोगे तो भाई साहब 2010 से इसका ग्राफ है और ऐसी रफ्तार यहाँ पर भी आज से पहले कभी नहीं आई, कभी नहीं आई यहाँ पर। और ये बहुत ही शार्प मूव है। तो देखो मैं जब करेक्शन भी आएगा तो मैं इतने ही शार्प करेक्शन के एक्सपेक्टेशन भी यहाँ पर करता हूँ। अगर आप देखोगे तो एक सौ पचास रुपये का हाई बना था, लेकिन एक्चुअली में हाई जो था वो 175 के करीब का बना था इसने इंट्राडे में। बाद में गिरावट आई थी, अभी धीरे धीरे ऊपर जाने की कोशिश ज़रूर कर रहा है। मुझे लगता है कि ये जो तेज़ी है वो थोड़ी बहुत टेम्पररी है, गर्मियों का माहौल है, जून तक ये तेज़ी बनी रहेगी इस तरीके से साइलेंटली वाली, लेकिन जून के बाद गिरावट यहाँ पर पॉसिबल हो सकती है। दोनों ही कंपनी की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ। लेकिन लॉन्ग टर्म के लिहाज से मुझे लगता है कि NHPC में ज़्यादा पोटेंशियल मुझे लगता है, इवन SJVN में भी है लॉन्ग टर्म के लिहाज से, ठीक है। जून के बाद करेक्शन आएगा और उस करेक्शन वाले माहौल में खरीदारी के मौके भी डेफिनेटली बनते नजर आएंगे। आज वॉल्यूम अगर देखोगे NHPC के तो भाई साहब बाजार जस्ट अभी खुला, एक करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर यहाँ पर ऑलरेडी ट्रेड हो चुके हैं, एक करोड़ से भी ज़्यादा के। इतना ही नहीं, अगर हम देखें ऑल टाइम हाई 115 का था जो अभी बना ही था, लो इसका पंद्रह रुपये के करीब का था, मार्केट कैप इसका ninety four thousand, ninety four thousand crore के आसपास का है। और बहुत जल्दी मुझे लगता है कि ये एक लाख करोड़ क्रॉस कर जाएगा, मतलब कि प्राइस बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा, ठीक है। तो बहुत जल्दी मुझे लगता है कि एक लाख करोड़ क्रॉस कर जाएगा और ये तब हो जाएगा जब प्राइस इसका 99 या 100 रुपीज़ के आसपास का होगा और बहुत जल्दी वो नज़र भी आएगा आपको। और जहाँ तक बात करी जाए इस कंपनी को लेकर तो according to Money Control user hundred percent लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। और तो और अगर आप देखो तो यहाँ पर बहुत जल्दी इनके क्वार्टरली नंबर्स का भी इंतज़ार है कि कब नतीजे आएंगे। हालांकि अभी तक कोई डेट सामने नहीं आई है कि नतीजे कब आएंगे, लेकिन हाँ इन्होंने भाई साहब डिविडेंड भी पे करा था, पता हो तो। तो डिविडेंड भी इस साल पे करा है इसने और डिविडेंड भी अच्छा पे करता है ये। इस साल इसने एक रुपये चालीस पैसे का डिविडेंड भी पे करा है। हर साल ये साल में दो बार पे करता है डिविडेंड, पहले एक रुपये चालीस पैसे फिर पैंतालीस पैसे का इसने पिछले साल पे करा था। और देखा जाए ना तो ये बहुत अच्छा डिविडेंड है, क्योंकि पिछले साल तक ये चालीस रुपये का शेयर था और चालीस रुपये का शेयर अगर आपको ऑलमोस्ट दो रुपये का डिविडेंड पे करता है तो वो ख़राब नहीं है। लेकिन जिस तरीके से प्राइस डबल हुआ है तो डिविडेंड डबल नहीं होगा मेरे हिसाब से। डिविडेंड हो सकता है कि उतना ही रहे, क्योंकि प्रॉफिट्स और रेवेन्यू धीरे धीरे बढ़ते नजर आएंगे तो, तो धीरे धीरे डिविडेंड भी बढ़ेगा, लेकिन एकदम से नहीं बढ़ेगा NHPC में। और जहाँ तक SJVN की मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी वॉल्यूम कुछ कम नहीं है। जहाँ NHPC का वॉल्यूम एक करोड़ के आसपास का था, इसका भी तकरीबन अस्सी लाख से भी ज़्यादा के वॉल्यूम्स देखने को मिल रहे हैं। बाजार यहाँ पर भी जस्ट अभी खुला ही है और यहाँ पर देखो तो इसका जो ऑल टाइम हाई एक सौ सत्तर के करीब का था जो अभी ही बना था, और ये इंट्राडे हाई था, ठीक है। और इसका जो मार्केट कैप है ये फिफ्टी फोर थाउजेंड करोड़ के आसपास का है। और देखा जाए इस कंपनी को लेकर तो यहाँ पर अभी हाल फिलहाल में इनको एक ऑर्डर भी मिला था, ठीक है, और तब ये शेयर में तेज़ी भी थी, हालांकि ये पुरानी बात है, लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे NHPC और SJVN पिछले कुछ टाइम में कई बड़े ऑर्डर्स इस कंपनी को मिले हैं, कई बड़े प्रोजेक्ट भी इन्होंने स्टार्ट करे हुए हैं। देखो दोनों ही कंपनी अपनी जो कैपेसिटीज़ है पावर की उसको बढ़ाने में लगी है, क्योंकि भाई साहब डिमांड तो बढ़ने ही वाली है, वो कभी कम नहीं होगी। और जहां तक बात करी जाए इनके भी क्वार्टरली नंबर्स को लेकर तो अभी तक कोई डेट सामने नहीं आई है, लेकिन डिविडेंड इसने भी पे करा हुआ है। इसी साल एक रुपये पंद्रह पैसे का पे करा था इसने डिविडेंड। इससे पहले पिछले साल भी देखोगे तो एक रुपये पे पंद्रह पैसे का ही पे करा था, बाद में साठ पैसे के आसपास का पे करा था। तो यहाँ पर भी ये जो डिविडेंड है मेरे हिसाब से ख़राब नहीं है, क्योंकि पिछले साल तक अगर आप देखोगे तो ये भी चालीस मतलब तीस रुपये का शेयर था ये तो, ठीक है, ये तीस रुपये का शेयर था पिछले साल तक। तो डेफिनेटली अच्छा डिविडेंड है कि तीस रुपये का शेयर अगर आपको भाई साहब तकरीबन दो मतलब पौने दो, दो रुपये का डिविडेंड पे करता है तो अच्छी बात होती है, ख़राब चीज़ नहीं है। लेकिन हाँ, जिस तरीके से शेयर प्राइस इसका भाई साहब चार गुना हुआ है उस तरीके से मुझे नहीं लगता कि डिविडेंड होगा उस तरीके से। और कहीं ना कहीं मैं मान के चल रहा हूँ कि नेक्स्ट डिविडेंड जो होगा वो शायद एक रुपये का हो सकता है। कंपनी के नतीजे लास्ट क्वार्टर के ख़राब आए थे और रिजल्ट्स के बाद एक बड़ी गिरावट भी हमें देखने को मिली थी। जहाँ तक NHPC की मैं, मैं बात करूँ यहाँ पर तो देखिए NHPC का जो वैल्यूएशन है वो अभी भी सस्ता है, पच्चीस का पी रेशियो है इसका, ठीक है। सेक्टर पी बत्तीस के करीब का है और पचास परसेंट एनालिस्ट खरीदारी करने की बात कर रहे हैं, क्योंकि ये सस्ते वैल्यूएशन के ऊपर अभी भी अवेलेबल है। फिनेंशियल्स अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली जब लास्ट क्वार्टर के नंबर आए थे इनके, जो कि एवरेज नंबर थे, इवन ख़राब नंबर थे, ये सीधी सी बात है, दो हज़ार छः सौ चालीस करोड़ के आसपास का इनका रेवेन्यू था और चार सौ नब्बे करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था इनका। तो देखा जाए तो कम है ये, क्योंकि इससे पहले के क्वार्टर में हज़ार पंद्रह सौ करोड़ तक के प्रॉफिट कर रहे थे ये। अभी मार्च के नंबर देखते हैं कि कैसे आते हैं। देखो मैं उम्मीद तो यही करूंगा कि अच्छे नतीजे आए ताकि भाई साहब शेयर प्राइस में जो तेज़ी है वो बरकरार रहे। और जहां तक मुझे लगता है कि नतीजे जो है वो बेटर आने चाहिए, इनके ख़राब नंबर्स नहीं आने चाहिए। शेयर होल्डिंग के बारे में भी अगर आप देखोगे तो जो प्रमोटर है वो पहली चीज़ यहाँ पर गवर्नमेंट है और ओ एफ एस के ज़रिए लास्ट क्वार्टर में गवर्नमेंट अपना शेयर बेचा भी है, तकरीबन 70.95% से घटकर ये 67.40% पर आए हैं, एक भी शेयर गिरवी नहीं। और मुझे नहीं लगता कि अब गवर्नमेंट और अपनी होल्डिंग यहाँ पर बेचेगी, अब नहीं बेचेगी वो शायद। इंस्टीट्यूशंस ने भी अगर आप देखो तो पिछले क्वार्टर में भर भर के बिकवाली करी है, 8.17% से म्यूचुअल फंड घट के 6.02 पर आ गए। डोमेस्टिक वालों ने थोड़ी सी खरीदारी करी, 5.25 से 5.29 पर आ गए। एफ ने भाई साहब जम के बिकवाली करी, 7.38 से घट कर ये 6.80 पर आ गए और खरीदारी करी है। रिटेल इन्वेस्टर्स भाई साहब 4.45% से रिटेल इन्वेस्टर 9.69 डबल खरीदा, मतलब डबल हो गई है। तो ज़्यादातर क्वांटिटी रिटेल इन्वेस्टर ने खरीदी है यहाँ पर। देखते हैं, उम्मीद यही करूँगा कि चीज़ें बेहतर हो इस कंपनी के लिए और नतीजे का वेट मैं करना चाहूँगा। देखो मैं इतना ही कहूँगा कि अगर है तो होल्ड कर सकते हो, डरने वाली बात मुझे यहाँ पर लगती नहीं है। मुझे लगता है कि जून तक पावर सेक्टर में कोई गिरावट नहीं आनी चाहिए। उसके बाद का जो सिनारियो है वो डिपेंड करता है कि इस किस तरीके से, एटलीस्ट जून क्या, जून जुलाई तक मुझे लगता है कि उतनी बड़ी कोई करेक्शन नहीं आने चाहिए यहाँ पर। देखो बीच बीच में हल्के फुल्के करेक्शन बन सकते हैं, लेकिन जो मेजर करेक्शन है वो मुझे लगता है कि जून, जून के क्वार्टरली नंबर्स आएंगे, उसके एक दो दिन तेज़ी रहेगी, उसके बाद आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि डेफिनेटली जो डिमांड है वो जनरली आपको सितंबर दिसंबर वाले क्वार्टर में कम होती है, क्योंकि बारिश होती है, इवन गर्मी और, और ठंडी भी स्टार्ट हो जाती है, तो कहीं ना कहीं जो कंजम्पशन होता है वो थोड़ा बहुत कम हो जाता है उन, उन दौरानों में। अगर आप SJVN के बारे में देखोगे तो देखो जहां NHPC का पी रेशो 25 का था, वहां इसका पी रेशो 60 से भी ज़्यादा का है, तो ये महंगा है, काफ़ी महंगे वैल्यूएशन के ऊपर बैठा है। और इसका जो पी महंगा होने की वजह यह है कि इनके फाइनेंशियल्स नंबर जो थे वो उतने अच्छे नहीं हैं। लास्ट क्वार्टर में बहुत ख़राब नंबर आए थे, 140 करोड़ से भी कम का इनका प्रॉफिट था, जबकि इससे पहले पिछले साल ये तकरीबन दो सौ इनका जो प्रॉफिट था वो 288 करोड़ का था दिसंबर में। इवन रेवेन्यू भी अगर आप देखो तो भाई साहब जो सितंबर में 965 करोड़ का रेवेन्यू था वो सिर्फ 617 करोड़ में ही सिमट गया। और जनरली मार्च के नंबर्स मुझे लगता है कि इस बार के मार्च के नंबर इसके इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि पिछले साल मार्च में तो बहुत ख़राब नंबर थे, 585 करोड़ का ही रेवेन्यू था और, और सिर्फ और सिर्फ 17 करोड़ का ही प्रॉफिट था। तो इस बार अगर इस नंबर को ये भी ये बीट करेंगे तो बहुत अच्छी बात होगी और करेंगे ही डेफिनेटली। लेकिन इवन दिसंबर से भी कंपेयर करोगे तो भी मुझे लगता है कि बहुत ही कम नंबर्स है, तो कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेशन ये ज़रूर रहेगी कि ये बीट कर देंगे उसको। और ये जो ख़राब नंबर्स आए थे एक क्वार्टर में उसके चलते इसका जो पी रेशियो है वो आपको महंगा लग रहा है, क्योंकि बीच बीच में ऐसा होता है। देखो हर मार्च क्वार्टर इनके ख़राब रहे, जैसे कि मार्च 2022 में सिर्फ 7.5 करोड़ का ही प्रॉफिट हुआ था, ठीक है, और 420 करोड़ का ही सिर्फ रेवेन्यू था, जबकि इससे इसके बाद के क्वार्टर में हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू कर लिया इन्होंने। उसके बाद 2022 में भी देखो तो सिर्फ 17 करोड़ का ही इनका प्रॉफिट था।
तो इस बार का मार्च क्वार्टर इंपॉर्टेंट रहेगा कि भाई साहब हर बार की तरह कम नंबर्स आएंगे या ज़्यादा आएंगे, वो देखना यहाँ पर रहेगा। और शेयर होल्डिंग के बारे में अगर आप देखोगे तो प्रमोटर की होल्डिंग 81.85% की है और यहाँ पर प्रमोटर अपना स्टेक धीरे धीरे रिलीज़ करेंगे ज़रूर। यहाँ पर म्यूचुअल फंड्स ने भाई साहब जम के बिकवाली करी थी, देखिए 4.25% से बेच बेच कर 1.54 पर आ गई है। डोमेस्टिक भी अगर आप देखो तो 1.72 से थोड़ी बहुत खरीदारी करके 1.82 पर आए हैं और एफ आई ने भी खरीदारी करी 1.68 से बढ़कर ये 2.36 पर आए। तो ज़्यादातर क्वांटिटी यहाँ पर सिर्फ म्यूचुअल फंड ने बेची है, डोमेस्टिक और एफ आई ने यहाँ पर खरीदारी करी है। रिटेल वाले तो खरीदारी करेंगे ही, तकरीबन 6.40% से वो भी बढ़कर यहाँ पर 8.73 पर आए हैं। देखिए ओवरऑल मैं इतना ही कहूँगा SJVN को लेकर कि मुझे ये थोड़ा सा महंगा लग रहा है। अगर आप प्राइस वाइज देखोगे तो मुझे थोड़ा सा ये महंगा लगता है, वैल्यूएशन वाइज भी देखोगे तो मुझे थोड़ा सा ये महंगा लगता है और मार्च के नंबर थोड़े बहुत डामाडोल आ सकते हैं इसका, और यही वजह है कि मैं इसको अभी के लिए अवॉइड करना ज़्यादा पसंद करूँगा। लेकिन NHPC मुझे लगता है कि यहाँ पर आपकी नज़र होनी चाहिए और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि बहुत जल्दी ये 100 रुपये का लेवल जो है वो क्रॉस करता नज़र आ सकता है। और एटलीस्ट मैं मानता हूँ कि गर्मियों के दौरान में तो यहाँ पर मुझे गिरावट एक्सपेक्टेड नहीं है, कोई मेजर फॉल एक्सपेक्टेड मैं नहीं कर रहा हूँ। बहुत ही साइलेंटली मूव करा ज़रूर है, आगे भी इसी तरीके से मूव करता रह सकता है। अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल वगैरह पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और NHPC और SJVN दोनों में से कौन सी कंपनी में आप इन्वेस्ट करके बैठे हुए हो वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.